Hey everyone, welcome to exam Gurukul. Last video में partsofspeech discuss किए गए हैं, तो आज की वीडियो है noun पर और उसके काइंड्स पर। तो चलिए चलते हैं अपने noun की तरफ। क्या कहता है noun, उससे पहले वीडियो को लाइक, SHARE और SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो noun, जैसे कि इसको हिंदी में हम संज्ञा कहकर पुकारते हैं, तो शायद आपको याद आया होगा कि noun होता क्या है। डेफिनेशन वही है जो अब तक आपने पढ़ी होगी। A noun is the name of a person, place, thing और फीलिंग। यानी कि noun एक नेम है, तो noun is equal to name, जो किसी पर्सन को, प्लेस को, थिंग को, फीलिंग को नेम देने का काम करता है, तो हम इसे नेमिंग वर्ड भी कह देते हैं। आपने कहीं ना कहीं बुक में ये भी पढ़ रखा होगा कि noun is a naming word. इसका सेंस तो यही आया कि आपके आसपास जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी जगह हैं, जो भी लोग हैं, एनिमल हैं, सब का कोई ना कोई नेम होता है और वही noun है, राइट। तो हम आते हैं kinds of noun. टोटल है 5: common noun, proper noun, collective noun, material noun and abstract noun. अब ऊपर के जो 4 हैं, Common, proper, Collective और मटीरियल, उनको Concrete noun बोला जाता है। कॉन्क्रीट का मीनिंग ही होता है मूर्त, यानी कि जिसका कोई फिजिकल अपीयरेंस है, कोई मूर्त है। ये सब हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, महसूस करते हैं, कुछ ना कुछ तो कर सकते हैं, इसलिए Concrete noun है। एक क्लासिफिकेशन कहता है noun सिर्फ, noun की सिर्फ 2 कैटेगरीज है, concrete noun and abstract noun. और Concrete noun जैसे कि नाम से ही पता है, मूर्त, जिसकी मूर्त होगी यानी फिजिकल अपीयरेंस होगा, जिनको हम अपने 5 सेंसेस से पहचान सकते हैं, जैसे कि देख सकते हैं, स्मेल कर सकते हैं, सुन सकते हैं, टेस्ट, टच, कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन abstract में ये सेंस काम नहीं करते, उनको सेंस ही नहीं कर पाएंगे, ये abstract noun कहे जाते हैं, राइट। जैसे कि ऑनेस्टी की बात करूं या लिबर्टी, फ्रीडम, स्लेवरी, इनको आप उठा करके एक जगह से दूसरी जगह रख सकते हैं, ला सकते हैं, छू सकते हैं। No, these are abstract noun. इसका मतलब यह है कि हमें टोटल 5 काइंड्स तो हमें noun के पढ़ने ही हैं, common, proper, collective, material, abstract. क्योंकि noun इतने सारे हैं, उनको पहचानने के लिए कैटेगरी तो उनकी बनाना बहुत ज़रूरी है ना, जिससे उनको आइडेंटिफाई करना ईजी हो जाए। और इसके बाद एक क्लासिफिकेशन और किया गया है जिसको हम मॉडर्न क्लासिफिकेशन बोलते हैं, वो हम वीडियो के एंड में देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं Common noun क्या है। अब इसके नाम से ही आपको पता लग रहा है जो बहुत कॉमन है, noun यानी नेम, एक कॉमन सा नेम है। चलिए इसकी डेफिनेशन देख के आपको आगे की बात भी समझ आ जाएगी। A common noun is a name given to every person, place or thing of the same class or kind. Common nouns are not capitalized unless they appear at the start of a sentence. Common noun वो है जो एक से पर्सन, एक सी प्लेस और एक जैसे ही थिंग को एक नेम दे दिया जाता है, जो एक ही क्लास के हैं, एक ही काइंड के, यानी एक ही तरह के हैं, कह सकते हैं एक ही प्रजाति के हैं। जैसे कि मैं भी पर्सन हूँ, आप भी पर्सन हैं, तो सबको पर्सन बोल दिया।
एनिमल है, अब सबको अलग अलग ना बोल के जितने भी जानवर हैं सबको एनिमल बोल दिया, कॉमन नेम दे दिया। दूसरा पॉइंट ये है याद रखने का कि Common noun को कभी भी कैपिटल लेटर से नहीं लिखा जाता है। अब यहाँ पे लिखा है कि at the start of a sentence, अब सेंटेंस स्टार्ट होगा तो चाहे कॉमन से हो किसी से भी हो, ये तो एक जनरल कॉन्सेप्ट है जो सबको पता है कि सेंटेंस स्टार्ट हमेशा कैपिटल लेटर से होता है। अब एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए, जैसे नॉर्मली समझते हैं Common noun एक कॉमन नेम हो गया, ठीक है, एक कॉमन सा नेम दे दिया हमने सबको। एग्जाम्पल देखिए, जैसे बॉय, अब दुनिया के जितने भी लड़के हैं सबको बॉय दे दिया, बॉय हो गया Common noun, राइट। उसी तरीके से गर्ल, जितनी भी लड़कियां हैं सबको एक कॉमन नेम क्या दे दिया, गर्ल, चाहे हमारे देश की हो, दूसरे देश की हो, इस शहर की, उस शहर की, गांव की, सबकी। ऐसे भी, ऐसे ही दुनिया में जितने भी फ्लावर हैं सबको एक कॉमन नेम क्या दे दिया, फ्लावर। अब जितनी भी कंट्रीज हैं इस वर्ल्ड में सबको कॉमन नेम हम क्या दे रहे हैं, कंट्री। कंट्री कोई भी हो सकती है। उसी तरीके से आपके शहर की, मेरे शहर की, इस देश की, उस देश की कोई भी ट्रेन है, कह तो ट्रेन ही रहे ना, ट्रेन हो गया कॉमन नेम। ये वाली बुक, वो वाली बुक, कोई सी भी बुक हो दुनिया में, जितनी भी बुक है सबको क्या कह रहे हैं, book. Book is a common name. इसी तरीके से दूसरे एनिमल की बात करें तो अभी मैंने एग्जाम्पल दिया था एनिमल का। जितने भी जानवर हैं, dog, cat, camel, horse, lion, tiger, सब एनिमल ही कहे जाते हैं। इनको एक कॉमन नेम दे दिया एनिमल। लेकिन यहाँ पर एक बात ध्यान रखिए, अगर हम उसको डॉग बोल रहे हैं तब भी वो कॉमन नेम ही है, यानी Common noun ही है। कैट भी, लायन भी, क्योंकि दुनिया के सारे डॉग, कैट, लायन इसी में आ जाते हैं, किसी एक ही डॉग की बात आप नहीं कर रहे हैं। उसी तरीके से रोज़, लोटस और डेजी है, इनसे दुनिया के सारे रोज़, लोटस, डेजी के बारे में पता लग रहा है, Common noun है। सेंटेंस देखते हैं। He broke the plate I gave him to put on the table. इसमें प्लेट और टेबल Common noun है। क्यों? क्योंकि दुनिया की सारी प्लेट और टेबल को हम टेबल और प्लेट ही बोलते हैं, ठीक है। Next, the students of our college have a union. इसमें स्टूडेंट्स, कॉलेज और यूनियन ये Common noun है। क्यों Common noun है? कि स्टूडेंट तो कोई भी हो सकता है, सबको एक कॉमन नेम दे दिया है। कॉलेज किसी का भी हो सकता है, आपका, मेरा, इधर उस शहर का, इस देश का, उस देश का। यूनियन कोई सा भी हो, कॉमन नेम है। The teacher read a long story. अब टीचर कोई भी हो, वो भी एक Common noun ही है। स्टोरी भी, स्टोरी कोई एक तो होती नहीं है, ये भी Common noun है। जो सबके लिए एक कॉमन नेम दे दिया जाता है वो Common noun होता है। Simple. The lion is the king of the jungle. Lion, सारे लाइन की बात हो रही है ना, कोई सा भी लाइन हो सकता है, बोलेंगे तो लाइन ही, किंग कोई भी किंग हो सकता है, जंगल यानी जंगल ही बोलेंगे।
ओके, तो ये सारे हो गए हमारे Common noun. आई होप आपको Common noun समझ आ गए होंगे। तो चलिए फिर चलते हैं अपने proper noun की तरफ। अब इसके नाम से ही आपको पता लग रहा है भाई ये तो कुछ प्रॉपर बता रहा है, यानी कुछ पर्टिकुलर नेम दे रहा है। अगर आप नाम से समझ लेते हैं तो सारे काइंड्स आपको याद रहेंगे, क्योंकि सारी डेफिनेशन तो उसके नाम में ही छिपी रहती है। Proper noun, भाई एक इसने प्रॉपर नेम दे दिया, जैसे कि मेरा और आपका कोई ना कोई प्रॉपर नेम होगा। डेफिनेशन देखिए, a proper noun is the name of a particular person, place or thing and that is usually begins with a capital letter. यहाँ पर वही बात कही है, यानी कि किसी पर्सन को, प्लेस को, थिंग को अब कॉमन नेम नहीं दिया एक से लोगों को, उनको एक पर्टिकुलर नेम दे दिया, तब वो proper noun बन जाता है। यानी कि अब सिंगल पर्सन की बात होगी, सिंगल प्लेस की बात होगी, सिंगल थिंग की बात होगी। और यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि ये हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होंगे, सेंटेंस के मिडिल में हो या सेंटेंस के एंड में हो, कहीं भी हो, proper noun कैपिटल लेटर से लिखे जाते हैं। एग्जाम्पल से आप देखकर समझ, समझ ही जाएंगे, जैसे Ram, Rohan, Sunil, Payal, Sita, Geeta, Amitabh, India, Mumbai, Patna and so on, ये सब नेम ही तो है, तो कैपिटल लेटर से तो लिखे ही जाएंगे। अब आते हैं इधर, Mridul and Krish are friends. Mridul किसी बॉय का नाम है, क्रिश भी किसी बॉय का नाम लग रहा है ना, बॉय तो कॉमन नेम हो गया। अब मृदुल और क्रिश ये क्या हो गए, Proper noun. ऐसे ही Jaipur is known as the pink city. Jaipur भी एक सिटी का नाम है ना, एक ही सिटी है, जयपुर नाम की सारी सिटी तो नहीं है, उसी को पिंक सिटी बोलते हैं। दोनों हो गए proper noun. I finished school last June, month का नेम है, एक ही जून होता है भाई ट्वेल्व मंथ में, सारे मंथ को जून नहीं बोला जाता है, proper noun है। He is teaching German in this school. German यानी लैंग्वेजेस के नेम जो होते हैं वो भी proper noun में आएंगे। एक ही भाषा है जर्मन, सब भाषाओं को जर्मन नहीं बोला जाता, राइट। तो ये एग्जाम्पल थे proper noun के। अब कुछ डिफरेंसेस देखिए कि Common noun और proper noun को आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब आप देखिए, Australia, Nepal, Singapore, Iran. Australia भी एक कंट्री है, नेपाल भी एक कंट्री है, सिंगापुर भी, ईरान भी, तो लेकिन एक ही कंट्री है। इन सब में कॉमन क्या है कि ये कंट्री है, तो कंट्री हो गया Common noun और इनका पर्टिकुलर नेम क्या हो गया, Proper noun. उसी तरीके से निपुण, राम, श्याम, कुणाल, संकेत, या तो ये बॉयज़ के नेम हो सकते हैं या मैन के नेम हो सकते हैं। तो इन सब में कॉमन क्या है, या तो ये बॉयज़ हैं या या मैन है, तो बॉय हो गया यहाँ पर Common noun, राइट।
उसी तरीके से जब हम बात करें रिया, टिया, आयुषी, प्रिया, सुप्रिया, ये नेम हमें किसके लग रहे हैं? या तो गर्ल्स के होंगे या विमेन के होंगे। तो इन सब में कॉमन क्या है? या तो ये गर्ल है या ये विमेन है। सारी विमेन को तो प्रिया सुप्रिया नहीं बोला जाता ना, तो ये वुमन का नाम है। वुमन हो गया Common noun. वुमन या विमेन वो तो उनका सिंगुलर प्लूरल हो गया, वो एक अलग चीज़ है। पहले आप noun समझिए। अब सिम्बा, रेम्बो, मोती, टॉमी, अरे भाई ये इंसानों के नाम नहीं है, हम लोग अपने पेट के नेम रख लेते हैं। तो डॉग तो है Common noun, जब उसका नेम रख लिया जाता है तो वो proper noun बन जाता है। ऐसे ही पटना एक सिटी है, बरेली एक सिटी है, इंदौर एक सिटी है, मुंबई एक सिटी है, एक ही एक सिटी है ये, तो ये proper noun है। लेकिन सब में कॉमन क्या है? ये सिटी है, तो सिटी हो गया हमारा Common noun. आई होप आपको जो डिफरेंस है वो समझ आ रहा होगा बिल्कुल क्लियर। ऐसे ही विंग्स ऑफ फायर और इग्नाइटेड माइंड्स, ये क्या है? ये टाइटल है कुछ बुक्स के, ये टाइटल है बुक्स के, यानी ये बुक के नेम है। तो इनमें कॉमन क्या है कि ये बुक है, तो बुक तो हो गया Common noun. जब इनका टाइटल आ जाता है तब वो बन जाता है proper noun. और आपको मैं बता दूं, विंग्स ऑफ फायर और इग्नाइटेड माइंड्स आप पहचान भी गए होंगे, ये सब के चहेते ए पी जे अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी हुई बुक्स हैं और आई थिंक ये सभी को पढ़नी चाहिए। तो चलिए अब आते हैं अपने Collective noun पर। अब इसका भी नाम देखिए, कलेक्टिव, इससे ही हमें पता लग रहा है कुछ कलेक्ट कर रहा है, यानी कलेक्शन की बात कर रहा है। जिन भी चीज़ का कुछ कलेक्शन होगा उसको कुछ नेम दिया होगा। डेफिनेशन देखिए, a collective noun is a naming word used to refer to a group or number of animals, people or things. यानी कि Collective noun वो है जो एनिमल्स का ग्रुप बताए, पीपल का ग्रुप बताए या थिंग्स के किसी कलेक्शन के बारे में बताए, वो Collective noun है जब उनको नेम दे दिया जाता है कलेक्शन को, ग्रुप को। जैसे क्राउड है, मोब है, टीम है, army, jury, herd, flock, bunch and so on. ये किसी एक पर्टिकुलर पर्सन की बात नहीं बता रहे, ना ही ये किसी को कॉमन नेम दे रहे हैं, ये किसी ना किसी एक ग्रुप के बारे में एक नेम दे दिया। जैसे क्राउड, क्राउड में आपको पता ही एक आदमी नहीं होता, क्राउड लोगों की भीड़ को ही कहते हैं। टीम प्लेयर्स जितने होते हैं उसको प्लेयर्स के ग्रुप को क्या कह दिया है, टीम कह दिया है। उसी तरीके से आर्मी है, जूरी है, हर्ड है, फ्लॉक है एंड सो ऑन। अब आते हैं बंच ऑफ कीज़, यानी चाबियों का गुच्छा। अब बंच है तो नेम ही ना, लेकिन Collective noun है। उसी तरीके से आ लाइब्रेरी ऑफ बुक्स, लाइब्रेरी किसे कहते हैं? जब बुक्स का कलेक्शन होता है उसे लाइब्रेरी कहा जाता है। लोग अपने घरों में भी एक कॉर्नर लाइब्रेरी बना लेते हैं। फ्लीट ऑफ शिप्स, जब सारे शिप एक ही कमांड पर एक ही साथ चलते हैं ना, उनको फ्लीट ऑफ शिप्स कहा जाता है।
अ फ्लाइट ऑफ बर्ड्स, जब सारे पक्षी जो एक साथ उड़ते हैं उनको फ्लाइट ऑफ बर्ड्स कहा जाता है। और कभी-कभी आपने देखा होगा वो वी शेप में भी उड़ते हैं, उसको कहते हैं flock of birds. A comb of bananas, ये कोम ऑफ बनानाज इसलिए कहते हैं क्योंकि जो बनाना का जो गुच्छा है कोम की तरह लगता है। अ प्राइड ऑफ लायंस, जब सारे लायन एक साथ चलते हैं ना कई सारे ग्रुप में, उसको बोलते हैं प्राइड ऑफ लायंस। चलिए लाइन देख के आप डर ना जाएं, दूसरी स्लाइड पर आते हैं। सेंटेंस देखिए अब। A swarm of bees attack the child. Swarm, swarm कहते हैं मधुमक्खियों के जो झुंड होता है ना, हिंदी में तो हम उसे झुंड ही बोलते हैं स्वॉर्म को, उसे इंग्लिश में बोला जाता है स्वॉर्म। ऐसे ही a crowd gathered in the chowk, यानी चौक में भीड़ इकट्ठा हुई, तो क्राउड हिंदी में तो वही बोलते हैं हम, इसे भीड़ ही बोलते हैं, क्राउड। ये भी एक Collective noun है। अगला सेंटेंस देखते हैं, आपको समझ आएगा, आप पहचानने की कोशिश करें। The herd of cattle was grazing in the field. Cattle यानी कि पशु या जानवर, और हर्ड उनका झुंड, पशु जानवर एक साथ तो चरने नहीं जाता ना मैदान में, झुंड में जाते हैं, तो उसको बोला है हर्ड, उनके ग्रुप को। The jury found the prisoner guilty. Jury में एक जज नहीं बैठता, एक से ज़्यादा जज होते हैं, तो उस ग्रुप को क्या कहते हैं, जूरी कहते हैं। जूरी ने कैदी को अपराधी पाया। जूरी को हिंदी में न्यायपीठ कहा जाता है। अब आते हैं अपने अगले सेंटेंस पर। I love my Indian army. Army आपको पता है ये पूरी सेना की बात हो रही है, सैनिकों का ग्रुप। आर्मी मैन तो एक पर्टिकुलर आदमी की बात हो जाएगी, आर्मी यानी कि पूरे ग्रुप की बात हो रही है। ये हो गया हमारा Collective noun. तो swarm, crowd, herd, jury, army, इनसे आप पहचाने गए होंगे, ये कलेक्शन को दिखा रहे हैं, इसीलिए इनको Collective noun कहा जाता है। अब देखते हैं Material noun क्या होता है। अब इसके नाम से भी आप पहचानने की कोशिश कीजिए कि किसी ना किसी मटेरियल की बात हो रही है। Material noun is a substance, a material और an ingredient we can see and touch which is used for making things. यानी कि Material noun एक सब्सटेंस है, एक मटीरियल है, एक इंग्रेडिएंट्स है जिसे हम देख भी सकते हैं, टच भी कर सकते हैं और जिससे दूसरी चीज़ें बनाई जाती हैं। एग्जाम्पल देखिए, गोल्ड, सिल्वर, इनसे क्या ज्वेलरी बनती है, iron, milk, water, wheat, coal, rubber, glass, wood. Wood से तो आपको पता ही है कितना सारा फर्नीचर वुड से ही बनता है। Sand, sugar, rice, plastic, calcium, chalk, घी, मेटल, स्टोन एटसेट्रा। बस यहाँ पर ध्यान आपको ये बात रखनी है कि जो नेचर से मिलती हैं, ये जो मटीरियल है, कुछ हमें नेचर से, कुछ एनिमल से, कुछ प्लांट से, कुछ मैन मेड होते हैं। गोल्ड और सिल्वर नेचर से ही मिलते हैं। एनिमल्स से हमें क्या मिलता है, मिल्क मिलता है। प्लांट से हमें वुड है और वीट वगैरह जो भी सीरियल्स हैं वो हमें प्लांट से मिलते हैं।
मैनमेड क्या है इसमें? प्लास्टिक है, चौक है, घी है, ये सब मैनमेड है। अब सेंटेंसेस देखिए और पहचानने की कोशिश कीजिए कि कौन सा Material noun है। एनिमल्स नीड वाटर, वाटर एक Material noun है। We should drink milk daily, इसमें कौन सा Material noun है? मिल्क। जितने भी लिक्विड होते हैं वो सारे Material noun में आते हैं, ये तो इसकी पहचान है ही पहली। The farmer produces cotton once a year, cotton हो गया जिसको हम हिंदी में कपास बोलते हैं, Material noun. The gate is made up of iron and brass, iron लोहा, ब्रास यानी पीतल, ये हो गया Material noun. मटीरियल की बातें हो रही है। The rubber is extracted from the tree, rubber एक नेचुरल मटीरियल है क्योंकि नेचर से मिल रहा है, तो रबर हो गया Material noun. यहाँ पर मैंने आपको पिक्चर में भी दिखाया है, यहाँ पे देखिए कैसे कि रबर निकाला जा रहा है एक ट्री से, इस तरीके से रबर एक्सट्रैक्ट किया जाता है ट्री से। अब आते हैं अपने लास्ट noun पर, वो है हमारा abstract noun, जिसको हम पहले ही समझ चुके हैं कि एब्स्ट्रैक्ट अगर इसका हिंदी मीनिंग है तो वो है अमूर्त, जिसकी कोई मूर्त ही नहीं है, कोई फिजिकल अपीयरेंस है ही नहीं, जहाँ हमारे सेंसेस काम ही नहीं करते, वो abstract noun है। Abstract noun is used to indicate feelings, qualities, ideas and concept that we cannot identify with the help of our senses. Example देखिए, honesty, beauty, childhood, wisdom, opinion, virtue, kindness, patience, etcetera. अब ऑनेस्टी को, ब्यूटी को, चाइल्डहुड, विजडम, इन सब की बात करें तो क्या उठाकर एक जगह से दूसरी जगह रख सकते हैं, टच कर सकते हैं, या फिर कम बढ़ रही है तो बाजार से जाके ख़रीद लाएँ, हाँ भाई थोड़ी सी काइंडनेस खरीद लाएँ, कहीं मिलती हो तो मैं ले आऊँ। भाई abstract noun, ये सब क्या है? Abstract noun. अब सेंटेंस देखिए, honesty is the best policy. Honesty और पॉलिसी ये सिर्फ माइंड के कॉन्सेप्ट ही तो है, फिजिकल कोई अपीयरेंस नहीं है, किसी भी सेंस से हम इनको महसूस ही नहीं कर सकते। फ्रेंडशिप इज़ प्राइसलेस। अब यहाँ पे फ्रेंडशिप क्या है? नेम तो है लेकिन कैसा है? एब्स्ट्रैक्ट नेम है क्योंकि इसका कोई फिजिकल अपीयरेंस नहीं है। नेक्स्ट देखिए, have you read about the theory of evolution. यहाँ पर थ्योरी और एवोल्यूशन ये क्या है? Abstract noun ही है, नेम तो है तो इसलिए noun, noun की कैटेगरी में आएंगे, लेकिन एब्स्ट्रैक्ट है। They laughed at my idea. अब आइडिया क्या है? कहीं से खरीद के ला सकते हैं, छू सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं? नहीं, abstract noun है। नेक्स्ट देखिए, I don't like gossip. Gossip is also an abstract noun. I hope ये क्लियर होगा। जैसे कि मैंने बात की थी कि वीडियो के एंड में मैं एक मॉडर्न क्लासिफिकेशन के बारे में बात करूंगी, तो वो हम यहाँ देखते हैं।
मॉडर्न क्लासिफिकेशन ये कहता है कि noun की सिर्फ दो ही कैटेगरीज हैं, countable noun and uncountable noun. Countable noun वो होता है जिसको हम काउंट कर सकते हैं, एक दो तीन इस तरीके से। जैसे कि अभी मैं बात करूँ बुक्स आपके पास रखें तो आप बुक्स को आप इजीली काउंट कर सकते हैं, राइट। Uncountable noun वो है जिनको आप काउंट नहीं कर सकते, जैसे कि मिल्क और वाटर को कैसे काउंट करेंगे, एक मिल्क, दो मिल्क, तीन मिल्क, नहीं, इनको हम काउंट नहीं कर सकते। नॉर्मली जिनको आप वन टू थ्री करके काउंट कर सकते हैं Countable noun, और Uncountable noun जिनको आप वन टू थ्री से काउंट नहीं कर सकते। इनको हम एक ही वीडियो में नहीं देख सकते, वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी। Till then good bye, take care. Video आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक SHARE SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। And thanks for watching.